Hello friends, welcome to our channel maths वाला SURAJ MAHTO। और आज के लेक्चर में हम लोग सॉल्व देखेंगे box test के जो क्वेश्चन आते हैं ये मोस्टली गोदरेज के इंटरव्यू में पूछा जाता है, तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट मैं आपको बता दूं। यहाँ पे आपको तीन बॉक्सेस दिए होंगे, बॉक्स वन, बॉक्स टू और बॉक्स थ्री। और बॉक्स वन में कुछ तो वैल्यू स्टोर होगा, और बॉक्स टू में भी और बॉक्स थ्री में भी। फिर हम लोग को यहाँ पे कुछ टास्क दिया होगा, और यहाँ पे बॉक्स वन, बॉक्स टू और बॉक्स थ्री। इसमें जैसे कि यहाँ पे कोई वैल्यू दिया है, समझिए टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी दिया हुआ है, तो हम लोग को ऐसा बोला होगा क्वेश्चन में कि यहाँ पे आप ट्वेंटी फाइव लेके आओ, यहाँ पे थर्टी लेके आओ, इसको ऐसे ही रखो, यहाँ पे कुछ भी रहे उससे मतलब नहीं। तो ऐसा आपको कुछ तो टास्क दिया हुआ होगा कि हम लोग को यहाँ पे टू में ट्वेंटी फाइव चाहिए या फिर थ्री में थर्टी चाहिए, मतलब दो आपको वैल्यू कुछ तो करके आपको लेके आना होगा। और इसके लिए आप ऑपरेशन यूज कर सकते हो, उसमें आप एडिशन यूज कर सकते हो, सब्सट्रैक्शन यूज कर सकते हो, मल्टीप्लिकेशन यूज कर सकते हो और डिवीजन यूज कर सकते हो। इन चारों का यूज कर सकते हैं। कभी कभी क्वेश्चन में आपको ऐसा स्पेसिफाई किया होता है कि use addition and subtraction only, अगर ऐसा है तो आपको सिर्फ उन दोनों में से किसी को यूज करना है, और अगर मल्टीप्लाई और डिवाइड बोला है तो उन दोनों में से किसी को यूज करना है। लेकिन इसके यूज करने के भी एक तरीके, हम लोग ऐसा मतलब कुछ भी करके यूज नहीं कर सकते। एक रूल्स है, उस रूल्स को हम सेट ऑफ रूल्स को हम लोग को फॉलो करना पड़ता है। सबसे पहले तो हम लोग कोई भी ऑपरेशन अगर परफॉर्म करते हैं तो हम लोग को उसको अच्छे से रिप्रेजेंट करना पड़ता है, और उसको लिए हम लोग को स्क्वायर ब्रैकेट का यूज करना पड़ता है। सपोज मैं यहाँ पे अगर मैं ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहता हूँ, टेन और फिफ्टीन को मैं ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इक्वेशन वन मतलब बॉक्स वन को मैं ऐसा लिखूँगा और बॉक्स टू, और यहाँ पे मैं लिखूँगा बॉक्स टू। ऐसा क्यों लिखे, क्योंकि बॉक्स वन का वैल्यू है टेन, बॉक्स टू का वैल्यू है फिफ्टीन, और ये टू का मतलब क्या है कि मैं जो टेन प्लस फिफ्टीन का जो आंसर आएगा ना ट्वेंटी फाइव, इसको मैं टू पे स्टोर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जो बॉक्स वन का तो उतना ही रहेगा, और बॉक्स टू की जो वैल्यू होगी ना वो चेंज होके यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, और बॉक्स थ्री वैसे ही रहेगा। तो कभी भी हम लोग इक्वेशन को ऐसे ही फॉर्म में लिख, लिखते हैं जो भी हम लोग स्टेप परफॉर्म करते हैं। और आपको मोस्टली ये सम या तो तीन या तो चार स्टेप में करने के लिए दिया हुआ होगा, और हम लोग को उतने स्टेप में करने, ना उससे ज़्यादा लेना है ना उससे कम लेना है। अभी कुछ रूल्स है जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे भी देख पा रहे हो, तो उसमें पहला तो मैंने बता दिया कि आपको बॉक्स में लिखना रहता है फिर, और प्लस और मल्टीप्लाई का रूल क्या है कि हम लोग अगर प्लस कर रहे हैं और मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसको कहीं भी स्टोर कर सकते हैं, लेकिन माइनस और डिवाइड का अलग रूल है। समझिए अगर मैं बॉक्स वन में से बॉक्स टू माइनस कर रहा हूँ तो मुझे इसको बॉक्स वन में स्टोर करना पड़ेगा, या फिर मैं अगर बॉक्स टू में से बॉक्स वन को माइनस कर रहा हूँ ना तो मुझे इसको बॉक्स टू में ही स्टोर करना पड़ेगा। जो पहले वाले से मैं माइनस करूँगा उसमें ही हम लोग को स्टोर करना होता है। सेम डिवाइड के लिए होता है, अगर मैं बॉक्स वन को टू से डिवाइड कर रहा हूँ तो मुझे उसको बॉक्स वन में स्टोर करना पड़ेगा। सिमिलरली अगर मैं बॉक्स थ्री को अगर वन से या फिर टू से किससे भी डिवाइड करता हूँ तो उसको हम लोग को थ्री में जो पहला वाला वैल्यू रहेगा ना उसमें हम लोग को स्टोर करना रहता है। तो ये भी एक रूल है। और जब हम लोग डिवाइड करते हैं तो हम लोग सिर्फ क्वोशेंट के जो मेन आंसर होते हैं ना उनको ही हम लोग कंसिडर करते हैं, उसके आगे के जो डेसिमल वैल्यू है उनको हम लोग इग्नोर कर देते हैं। समझ अगर समझिए अगर फिफ्टीन को मैं फोर से अगर डिवाइड करूँ तो हम लोग को कैसा आएगा, थ्री पॉइंट सेवन फाइव ऐसा कुछ तो आएगा। तो हम लोग को ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव है ना, इसको हम लोग को इग्नोर कर देना है, सिर्फ थ्री को कंसिडर करना है। तो ये सारे रूल्स आपको हमेशा फॉलो करने पड़ेंगे इसको सॉल्व करने के लिए। अभी मैं क्वेश्चन लेता हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा।